इस वीडियो के नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को लाइक करें। इन चीज़ों से कोहनी और घुटनों का कालापन झट से हो जाएगा दूर। आप अपने चेहरे को साफ और गोरा करने के लिए क्या कुछ नहीं करते, लेकिन अक्सर आप अपने चेहरे के आगे अपने शरीर के बाकी हिस्सों की सफाई को नज़रअंदाज कर देते हैं। आपके इन्हीं अंगों में से आपके घुटने और कोहनी होते हैं। जब भी कभी आप शॉर्ट्स पहनते हैं तो कोहनी और घुटनों ये कालापन आपकी खूबसूरती पर पानी फेर देता है। कोहनी और घुटने की त्वचा मोटी होती है, जिस वजह से इसे सामान्य से ज्यादा देखभाल की जरूरत होती है। आइए जानते हैं किन चीजों से आप ये कालापन दूर कर सकेंगे। एक, नींबू। नींबू को नेचुरल ब्लीच कहा जाता है जो स्किन को टोन करने में मदद करता है। नींबू को काटकर इसके टुकड़े को कोहनियों और घुटनों पर अच्छी तरह रगड़ें और 15 मिनट तक लगा रहने दें। बाद में इसे गर्म पानी से धो लें और कोई मॉइस्चराइजर क्रीम लगा लें। आप एक नींबू के रस में एक टेबलस्पून शहद भी मिक्स कर सकते हैं। ऐसा करने से कुछ ही हफ्तों में ये कालापन दूर हो जाएगा। दो, दही। दही एक अच्छा मॉइस्चराइजर होता है, ये बात सभी जानते हैं, लेकिन खट्टा दही एक अच्छा स्किन टोनर भी हो सकता है, ये बात बहुत कम लोग जानते होंगे। खट्टे दही में एक चम्मच सिरका और बेसन मिलाकर पेस्ट बना लें और इसे अपनी कोहनियों और घुटनों पर रगड़ें और 15 मिनट तक लगा रहने दें। इसके बाद इसे गर्म पानी से धो लें। सप्ताह में दो सेकंड तीन बार इस प्रयोग को करें। तीन, baking soda. Baking soda cleanser की तरह काम करता है। इससे पिगमेंटेशन भी दूर होता है और प्रभावित अंग साफ हो जाता है। बेकिंग सोडा को दूध में मिलाकर पेस्ट बना ले। अब इस पेस्ट को कोहनियों और घुटनों पर रगड़ें और 10 मिनट बाद इसे पानी से साफ कर लें। इस प्रयोग को हफ्ते में दो बार करने से दो महीनों के भीतर आपको घुटनों और कोहनी के कालेपन से छुटकारा मिल जाएगा। चम्मच सिरका और बेसन मिलाकर पेस्ट बना लें और इसे अपनी कोहनियों और घुटनों पर रगड़ें और 15 मिनट तक लगा रहने दें। इसके बाद इसे गर्म पानी से धो लें। सप्ताह में दो सेकंड तीन बार इस प्रयोग को करें। तीन, baking soda. Baking soda cleanser की तरह काम करता है। इससे पिगमेंटेशन भी दूर होता है और प्रभावित अंग साफ हो जाता है। बेकिंग सोडा को दूध में मिलाकर पेस्ट बना ले। अब इस पेस्ट को कोहनियों और घुटनों पर रगड़ें और 10 मिनट बाद इसे पानी से साफ कर लें। इस प्रयोग को हफ्ते में दो बार करने से दो महीनों के भीतर आपको घुटनों और कोहनी के कालेपन से छुटकारा मिल जाएगा। चार, एलोवेरा। ऐसे एलोवेरा स्किन के लिए बेस्ट माना जाता है। यह स्किन के पुराने सेल्स को रिपेयर कर नए सेल्स बनाने में काफी मददगार होता है। एलोवेरा जेल लेकर उसा घुटने और कोहनी के काले धब्बों पर अच्छे से रगड़ें। 20 मिनट तक इसे लगा रहने दें और बाद में ठंडे पानी से धो लें। पाँच, नारियल तेल। नारियल तेल हमारे बालों के लिए ही फायदेमंद नहीं है, इसके इस्तेमाल से आप अपने कोहनी और घुटने के कालेपन से भी निजात पा सकते हैं। इसमें अधिक मात्रा में विटामिन ई पाया जाता है, जो आपकी स्किन में नमी बनाए रखता है। रोज रात में अपनी कोहनी और घुटने में नारियल का तेल मलें, इससे जल्द इनका कालापन दूर हो जाएगा। छह आलू। अगर आप कोहनी और घुटनों का कालापन दूर करना चाहते हैं तो आलू एक अच्छा उपाय साबित हो सकता है। इसके लिए आपको आलू के टुकड़े को प्रभावित जगह पर रगड़ें। इसके अलावा आप आलू के पेस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आलू को पीसकर घुटनों और कोहनियों पर लगाएं और 20 मिनट तक लगे रहने देने के बाद गर्म पानी से धो लें। ऐसा करने से कुछ ही दिनों में आपके घुटनों और कोहनियों का कालापन दूर हो जाएगा।